गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं Pradeep exam guru YouTube channel में आपका स्वागत करता हूँ। आज की जो वीडियो है हमारी क्वेश्चन नंबर सिक्स है। वन से लेकर के फाइव तक की मैं ऑलरेडी बना के डाल चुका हूँ, उससे आप देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख लें। तो आज का जो क्वेश्चन है हमारा वो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ठीक है। दे रखा है टेन इनवर्स वन अपॉन में रूट के अंदर x inverse x square minus one, ठीक है। चलिए आइए करते हैं इस क्वेश्चन को हम। तो आपको क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है क्या, टेन इनवर्स वन अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, ये आपको दे रखा है, ठीक है फ्रेंड। इसको हमें सॉल्व करना है। देखिए ये जो आपका क्वेश्चन दे रखा है इसमें हम क्या करेंगे, let x is equal to, ये जो x दे रखा है ना आपको, इसको हम मान लेते हैं सेक थीटा, ठीक है, सेक थीटा। अब सेक थीटा अगर मैं यहाँ से थीटा की वैल्यू निकालूँगा तो सेक इधर आ जाएगा, तो हो जाएगा सेक किसका अपोजिट होता है, ये हो जाएगा आपका sec inverse x is equal to में थीटा, यानी आपकी सेक की वैल्यू जो हो जाएगी सेक इनवर्स हो जाएगी, ठीक है। सेक यहाँ पर है, इधर आएगा तो इनवर्स में हो जाता है, ठीक है फ्रेंड। आगे अब हम इस वैल्यू को इसमें पुट करते हैं, ठीक है। देखिए आपका टेन इनवर्स वन अपॉन में sec square x minus one root में, ठीक है फ्रेंड। अब क्या होगा, tan inverse sec square x minus one क्या होता है, टेन इनवर्स ओ टेन एक्स होता है, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगेगा, ठीक है। Sec square x minus one is equal to tan square x.
टेन इनवर्स रूट के अंदर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो ये आपका बचेगा टेन एक्स। ठीक है फ्रेंड, अब क्या है आपका टेन नीचे है, वन अपॉन टेन क्या होता है, वन अपॉन टेन होता है आपका कॉट एक्स। एक्चुअली मैं थीटा रखा है हर जगह तो आपको थीटा लिखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हमने थीटा वैल्यू पुट करी थी। अब क्या हो गया कॉट थीटा। अब कॉट थीटा है, कॉट थीटा को मैं टेन में कन्वर्ट करूंगा तो मैं लिख सकता हूं pi by two minus theta. ठीक है, आपको पता होगा फॉर्मूला होता है cot theta is equal to tan pi by two minus theta. Tan से टेन कैंसिल हो गया, आपका बचा pi by two minus theta. Theta की वैल्यू हम पहले ही निकाल चुके हैं, थीटा की वैल्यू सेक इनवर्स एक्स है, तो यानी कि pi by two minus sec inverse x, ये आपका हो गया इसका आंसर। ओके फ्रेंड, अगला क्वेश्चन आपको फ्रेंड दे रखा है question number seven, tan inverse x, tan inverse root के अंदर वन माइनस कॉस एक्स अपॉन में वन प्लस कॉस एक्स। ठीक है, इसको करना है, चलिए आइए करते हैं इसको। देखिए ये मैंने क्वेश्चन उतार रखा है, तो आप इसमें देखोगे क्या दे रखा है टेन इनवर्स। अब मैंने आपको पहले ही बताया था वन माइनस कॉस एक्स और वन प्लस कॉस एक्स का फॉर्मूला क्या होता है। देखिए वन माइनस कॉस एक्स होता है two sine square x by two और इसका होता है two cos square x by two. ये मैंने पिछली वीडियो में जब क्वेश्चन कराया था वहां पे फॉर्मूला बनाना सिखा रखा था, आप उसमें देख लेंगे। आगे क्या हो गया देखिए, फिर आप इसको लिख सकते हो टू से टू कैंसिल हो गया, साइन बटे में कॉस क्या होता है, साइन बटे में कॉस होता है टेन, स्क्वायर है तो स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर है यहां तक। आगे आप देखोगे इस स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, यानी कि आपका बचा टेन इनवर्स ब्रैकेट के अंदर टेन एक्स बाई टू। ठीक है फ्रेंड, टेन से टेन कैंसिल, फिर आपका क्या बचा एक्स बाई टू। हमने इसमें कोई वैल्यू पुट करी नहीं थी, इसका मतलब यही आपका हो गया आंसर।
ओके फ्रेंड, समझ में आया? चलिए चलते हैं question number next eight friend. देखिए फ्रेंड, ये क्वेश्चन आपका एट दे रखा है, tan inverse cos x minus sine x cos x plus sine x upon में, ठीक है, हमें इसे करना है, तो चलिए इसे करते हैं। ये जो आपका क्वेश्चन दे रखा है tan inverse cos x minus sine x upon में cos x plus sine x, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले आप क्या करो, इसमें से एक्स को कॉमन ले लो, ठीक है। कॉमन लेने का मतलब होता है यहाँ से एक्स निकाल लो, या अगर आप ये नहीं समझ पा रहे तो सबको दोनों को ऊपर और नीचे कोस से डिवाइड कर दो, ठीक है। इसको कोस के बटे में कोस लग जाएगा, चलिए मैं दिखा देता हूं, बटे में कॉस, इसके बटे में भी कॉस, ऐसे ही नीचे भी लगाना पड़ेगा, इसे ही कहते हैं डिवाइड करना, ठीक है फ्रेंड। यहां तक क्लियर है? हमने क्या करा, कोस एक्स से ऊपर भी और नीचे भी डिवाइड कर दिया। अब आप देखिए ये कॉस से कॉस कैंसिल हो गया, बचा वन माइनस साइन बटे में कॉस टेन एक्स, और कॉस से कॉस कैंसिल हो गया, यहां बचा one plus sine x sine x upon में कॉस एक्स, ये हो जाएगा आपका टेन एक्स। क्लियर फ्रेंड यहां तक? चलिए अब देखिए, अब हमें इसे फॉर्मूला बनाना पड़ेगा, ठीक है। क्या बनाना पड़ेगा? फॉर्मूला। आप इसको रट लो, ये आपको बहुत सारे क्वेश्चनों में अप्लाई करना पड़ेगा। मैं आपको फिर भी बता देता हूं अभी कैसे बनेगा। देखिए वन जो होता है टेन कितने पे होता है, हम लिख सकते हैं tan pi by four is equal to one. Tan pi by four is equal to one होता है, क्योंकि पाई बाई फोर के मतलब पाई बाई फोर का मीन्स होता है आपका फोर्टी फाइव वैल्यू, और टेन फोर्टी फाइव वन होता है। तो मैं यहां पर इस वन की जगह टेन पाई बाई फोर लिख सकता हूं। ओके, अब देखो आपका टेन पाई बाई फोर हो गया, और ये माइनस में टेन एक्स का टेन एक्स अपॉन में वन का वन प्लस में, अब देखिए फ्रेंड मैं जो टेन एक्स लिखा है यहाँ पे, इसको मैं वन इंटू में टेन एक्स भी लिख सकता हूं, है ना, वन इंटू में टेन एक्स, क्योंकि देखो वन इंटू में टेन एक्स भी आपका टेन एक्स होगा, ठीक है, होगा ना। और इस वन की value tan pi by four होती है, हमने अभी ऊपर ही देखा है। तो यानी कि अगर मैं यहाँ पे टेन पाई बाई फोर लिख दूं तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? बात को आप समझो, क्योंकि ये फॉर्मूला बनाना है और ये आपको कई क्वेश्चनों में इसको करना पड़ेगा अप्लाई। रिपीट कर रहा हूं, यहाँ पे वन था, टेन पाई बाई फोर रखा, टेन एक्स का टेन एक्स उतारा, वन का वन लिखा, प्लस का प्लस, आगे मैंने क्या करा टेन पाई बाई फोर और इंटू में टेन एक्स लिखा, क्योंकि इसकी वैल्यू भी वन होती है, वन से आप इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा, ठीक है।
चलिए आगे क्या हुआ, अब ये हमारा फॉर्मूला बन गया किस चीज का, tan x minus tan y upon में one plus tan x tan y. किसका फॉर्मूला होता है, ये आपका फॉर्मूला होता है टेन ए माइनस बी का, यानी एक्स माइनस वाई का, ठीक है। ये आपका यहाँ पे इस टाइम ए प्ले करेगा और यहाँ पे बी, यानी tan, tan A minus tan B upon में one plus tan A tan B. तो ये आपका ए है, ये बी है, लिख दिया, फॉर्मूला आपने पढ़ा है। अब टेन से टेन कैंसिल हो गया, आपका क्या बचा, pi by four minus x. X की जगह क्या आपने कोई वैल्यू पुट करी थी, नहीं, तो आपका आंसर यही हो गया। और अगर कोई वैल्यू पुट करी होती तो हम वो वैल्यू रख देते हैं। ओके फ्रेंड, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। ओके फ्रेंड, चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है नाइन्थ, एक्स अपॉन में रूट के अंदर A square minus x square, ठीक है, इसको करते हैं। ये दे रखा है आपको क्वेश्चन, तो इसमें देखिए हमें एक्स की जगह वैल्यू कुछ पुट करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको देखा यहाँ पे ए है, ठीक है, तो ए, ए आपको हटाना पड़ेगा। इसे ए को हटाने के लिए हमें कुछ ना कुछ जो भी वैल्यू हम पुट करेंगे उसको ए में पुट करेंगे। तो करा let x is equal to आपका हो गया ए साइन थीटा। सपोज एक्स की जगह हमने ए साइन थीटा पुट कर लिया, ठीक है। अब देखो हमें कैसे पता लगता है साइन वाला करना है, कोस वाला करना है, टेन वाला करना है, ठीक है। ये जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे आपको पता लग जाएगा। यहाँ पे टेन कोट का नहीं लगेगा क्योंकि टेन और कोट दोनों प्लस में होते हैं, one plus cot one, uh, plus tan, है ना, तो साइन और कोस का ही लग सकता था। अब हमने क्या करा, चलिए वैल्यू पुट करते हैं। यहाँ एक्स की जगह ए साइन थीटा अपॉन में नीचे ए स्क्वायर है, यहां पर भी हो जाएगा ए साइन थीटा का स्क्वायर, ये तो हो जाएगा। अब आप इसको क्या करोगे, ऊपर वाला ए साइन थीटा और नीचे वाले में रूट है, देखो स्क्वायर करोगे तो ए का स्क्वायर और साइन का स्क्वायर यही आएगा। ओके, अब आप देखिए क्या कर सकते हो, आपने देखा कि ऊपर ए साइन थीटा है, हम नीचे से ए स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं। देखो यहां भी ए स्क्वायर है, यहां भी ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर कॉमन लोगे तो बाहर आएगा ए बचेगा, ठीक है। यहां से ए स्क्वायर चला गया वन बचा, यहां से ए स्क्वायर चला गया खाली साइन स्क्वायर बचा। बात समझ रहे हो, ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो बाहर खाली ए आएगा क्योंकि रूट के अंदर है। अब उसके बाद क्या करा आपने, ए से ए कैंसिल, ऊपर बच्चा साइन थीटा और नीचे आपका वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कोस स्क्वायर। रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, आपका बचेगा साइन बटे में कॉस, और साइन बटे में कॉस क्या होता है, टेन थीटा। ओके, टेन से टेन कैंसिल हो गया आपका, ओनली क्या बचा, थीटा। ओके फ्रेंड, क्लियर है यहां तक? आपकी वैल्यू जो खाली बची वो थीटा बची। अब हमें क्या करना है, थीटा की वैल्यू पुट करनी है। जब हम थीटा की वैल्यू पुट करेंगे तो हमने ऊपर वैल्यू क्या मानी थी, x बराबर ए साइन थीटा, तो ए और साइन इधर आ जाएंगे, ठीक है, तो आपकी थीटा की वैल्यू आ जाएगी साइन इनवर्स एक्स अपॉन में ए, और यही आपका हो जाएगा आंसर। ठीक है फ्रेंड, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा ये। चलिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट टेन पर। देखिए फ्रेंड, टेंथ क्वेश्चन दे रखा है आपका tan inverse three a square x minus x की क्यूब अपॉन में ए की cube minus three a x square. ठीक है, आइए इसे अब हम करते हैं। जब हमने इस क्वेश्चन को देखा तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमें यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्स की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, ठीक है। और आप इस क्वेश्चन को देख के एक्स की जो वैल्यू पुट करोगे, क्या x is equal to a tan theta. ठीक है फ्रेंड, x की वैल्यू आप क्या पुट करोगे, ए टेन थीटा। देखिए थ्री ए स्क्वायर है और यहां पर चलो मैं कर देता हूं ए स्क्वायर इंटू में x की जगह ए टेन थीटा, ठीक, उसके बाद फिर माइनस ए की क्यूब और टेन थीटा की भी क्यूब। क्यूब मैंने इसलिए लिखा क्योंकि क्यूब था, ए टेन थीटा पूरे के ऊपर क्यूब आ जाएगा। नीचे ये ऐसा का ऐसा ही है, थ्री ए, अब यहां स्क्वायर लिखना है तो a square tan square theta. Clear है फ्रेंड? जहां जहां ये डॉट का मतलब मल्टीप्लाई है प्रोडक्ट, जहां जहां आपका एक्स था वहां वहां मैंने ए टेन एक्स पुट कर दिया। अब आप देखिए थ्री ए स्क्वायर और ए, ये हो जाएगा थ्री ए की cube tan theta minus a की क्यूब और टेन की क्यूब अपॉन में ए की क्यूब माइनस थ्री ए की क्यूब टेन स्क्वायर थीटा।
ओके फ्रेंड, कोई डाउट? क्लियर है यहाँ तक? चलिए उसके बाद आपने देखा क्या कुछ कॉमन आ रहा है? जी हाँ, हमने देखा कुछ कॉमन आ रहा है। कॉमन क्या आ रहा है? आप यहां से ए कॉमन ले सकते हो, है ठीक है। देखिए आपने क्या करा, ए की क्यूब कॉमन लिया, ए की क्यूब कॉमन लिया तो आपका क्या बचा, ऊपर बचेगा थ्री टेन थीटा माइनस, ओके ठीक है फ्रेंड। अब आपने क्या करा, ए की क्यूब कॉमन ले लिया, थ्री टेन थीटा बचा और यहां से ए की क्यूब चला गया तो आपका क्या बचेगा, यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही है, हाँ ठीक है, ठीक है, टेन की क्यूब थीटा। अब नीचे से भी हम ए की क्यूब कॉमन ले लेते हैं। देखो यहां पर भी एक ही क्यूब है, यहां पर भी एक ही क्यूब है, बाहर निकाला तो यहां बचा one minus three tan square theta. Okay, एक ही क्यूब से एक ही क्यूब कैंसिल हो गया, क्या बचेगा आपका, tan inverse three tan theta minus tan cube theta upon में one minus three tan square theta. ठीक है फ्रेंड, ये आपका बचेगा। अब देखिए ये जो होता है आपने पढ़ा होगा टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला होता है। किसका फॉर्मूला होता है? टेन थ्री थीटा का। तो हम इसको लिख सकते हैं टेन थ्री थीटा। टेन से टेन कैंसिल हो गया, आपकी वैल्यू क्या बची, थ्री थीटा। ओके, अब आप क्या करोगे, थ्री का थ्री और थीटा की वैल्यू निकालोगे। थीटा हमने पुट करा था ए टेन थीटा एक्स की वैल्यू को, तो टेन इधर आएगा इनवर्स में और ए अपॉन में आ जाएगा, यानी कि हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स अपॉन में ए। ओके फ्रेंड, क्लियर है, समझ में आ रहा है ना आपको? ओके चलिए अब आते हैं next question, question number eleven. Question eleven आपका दे रखा है, देखिए find the value of each of the following, tan inverse two cos two sine inverse one upon two. Okay, इसको अब हम करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर आपका दे रखा है इलेवन। देखिए फ्रेंड क्वेश्चन इलेवन जो है आपका क्या है, tan inverse two cos Two sine inverse one upon two. Okay, अब आपको करना क्या है, देखो इसकी वैल्यू पुट करनी है। टेन इनवर्स टू का टू, कॉस का कॉस, टू का two, sine inverse one upon two. अब आप देखोगे यहाँ साइन इनवर्स है, साइन कितने पे होता है वन अपॉन टू, बताइए साइन कितने पे होता है? साइन होता है वन अपॉन टू आपका थर्टी पे। Thirty means we can write pi by six. ठीक है, चलिए आगे करते हैं। टू कॉस टू, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, पाई बाई सिक्स बचेगा, तो हम इसको डायरेक्ट लिख देते हैं पाई बाई सिक्स। साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा ना, टू से काटोगे थ्री आएगा, यानी कि आपका क्या बचा है tan inverse two cos pi by three. Okay friend, अब आप देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये आपको वैल्यू याद होनी चाहिए। कॉस पाई बाई थ्री कितना होता है, कॉस पाई बाई थ्री होता है वन अपॉइंट टू। अच्छा देखो यहाँ हमने सीधी कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू पुट करी है, यहाँ इनवर्स था इसलिए हमें पाई की फॉर्म में लिखना पड़ा था। ठीक है, टू से टू कैंसिल हो गया, आपका क्या बचा टेन इनवर्स वन। अब आप देखिए इनवर्स में, चलिए फिर वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। टेन वन कितने पे होता है, टेन पाई बाई फोर पे। ठीक है, टेन से टेन के कैंसिल हो जाएगा, आपकी वैल्यू क्या बचेगी पाई बाई फोर, और यही आपका आंसर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट करते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन है, ट्वेल्थ ही करेंगे हम, ट्वेल्व क्वेश्चन तक, थर्टीन से फिर हम अगली वीडियो में करेंगे। ट्वेल्व क्वेश्चन दे रखा है cot tan inverse A plus cot tan inverse A. ठीक है, ये आपको क्वेश्चन दे रखा है ट्वेल्व। तो देखिए हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा है, आपको दे रखा है ट्वेल्थ में, tan inverse x plus cot inverse x किसकी वैल्यू होती है, पाई बाई टू की। ओके फ्रेंड, आपने फॉर्मूला पढ़ा है क्या, tan inverse x plus tan inverse, uh, cot inverse x is equal to pi by two. मैं आपको दिखा भी देता हूं, देखिए बुक में दे रखा है, ये देखिए tan inverse x cot inverse x is equal to pi by two. ठीक है, चलिए अब हमने क्या करा, cot pi by two, cot pi by two की वैल्यू कितनी होती है, कोट पाई बाई टू तो जीरो होता है, इसका मतलब इसका आंसर आ गया जीरो। ये आपका एक नंबर का ही क्वेश्चन था, आप समझ लो। ओके फ्रेंड, आई होप आपको समझ में आया होगा। आज की वीडियो यहीं रोकते हैं, आगे के क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे। अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। Thank you.